मुझे एस पी बाड़ मेल अभी मुझे सुचित किया है कि मैं आपको कोशिस कर रहा हूं मिलाने का कोशिस कर रहा हूं उनसे संपर्क करने का लेकिन ये कोशिस छे गंटे हो गए और मैं कि हाई जी और डीजीपी सारे लोगों ने अस्वासन दिया कि आपको कंकु देवी से मुलाकात होगी उनके बच्चे मिलेंगे जो घटनाएं हुई है जिसमें कि कल सोचना मिली जब इन लोगों को के आयोग की सदस से आ रही हैं तो इन लोग आनन फानन में उनके दो बच्चों को उठा लिया है वो भी बहुत दुखदाई है वो बच्चे भी मुझे चाहिए और कंकू देवी को स्वतंत्र छोड़ना पड़ेगा इस घटन से पंचाहिती राज चुनाव से आने वाली महलाएं इतने बंदिस में आकर काम करेंगी और एक कंपड़ी लिकी महला 65 के उम्र में समाज में काम करके जब आगे बढ़ती है और वो एक दलित समाज से आती है उसकी आवाज अगर आयोग उठा रही है और आयोग मिलने की मांग कर रही है और आप बार बार उनके परिवार से उनके लोगों से आयोग से आस्वासन देते रहें कि मिलाता हूँ मिलाता हूँ मिलाता हूँ यह कब तक चलेगा आयोग इस पर बहुत जल्द संग्यान लेगी एस पी जो इसके मेरा तो मनना है कि वार्वेल जीला के जो अधिकारी एसे चो और आयो इनको देख रहे हैं इन से अलग इनको राइधानी से किसी विशेश कविटी बना करके इनकी जाज करनी पड़ेगी इनको शंज्यान में लेंगे हम और मैं इसका रिपोर्ट आयोग के द्वारा मंत्राले को भेजूंगी बारेश सरकार को भेजूंगी और मैं अगला एक्षन अगर यह मुझे कंकु देवी से नहीं मिलाते हैं तो मैं एस्पी के कार्याले में जा करके बैठूंगी और इंतजार करूंगी कि वह आयोग को कब म vista मिला और साका अगर का इसके बाद आगर वह इस पीपाल नहीं करते हैं तो मैं अगला एक्षन उनके कार्याले के सामने ASP कार्याले के सामने मैं बैठोंगे और कंपु देवी मेरे समझ हो ASP का ये दाइत बनता है कि किसी बच्चे की मा अगर किसी कस्टेडी में है पंचायत चुनाओं के जीत हार से मेरा कोई मतलब नहीं है लेकिन ये जरूर मतलब है कि एक बच्चे को उसकी मा मिले एक पंचायत परतिनिदीस वतंतर रूप से अपना वोटिंग करे और ये होस्ट रेडिंग और ये मामला जो चल रहा है ये सरकार के लिए दुगदाई है इस देश के लिए दुगदाई है जिस देश को अमबेदकर ने सीचा गांधी ने सीचा विवेकानंद ने सीचा उस देश में एक पंचायत परतिनिदीत की महिलाओं के साथ ऐसा न्याय ये बरदास्त के खिलाप है आयोग इसमें संग्यान लेगी